ये बारीक lace डिज़ाइन बना रहे हैं, मैं कॉटन thread यूज़ कर रही हूँ। इसे बनाने के बाद आप अपने फैब्रिक में अटैच कर सकते हैं या स्कार्फ में अटैच कर सकते हैं। स्लिप नॉट बनाएंगे और पहले हमें चेन थ्री बनानी है। One two three. Chain three बनाने के बाद ये हुक से हमें काउंट करना है, ये वन और ये सेकंड, जो मिडिल में जो हमारी स्टिच आ रही है उसमें हमें फाइव सिंगल Crochet बनाना है। One two three four five. Five single crochet बनाने के बाद इसी तरह हमें ऐसे टर्न करना है क्लॉकवाइज। अब हमें चेन वन बनानी है। चेन वन बनाने के बाद जो फर्स्ट स्टिच है हमारी फर्स्ट सिंगल Crochet, इसमें हमें फिर से फाइव सिंगल Crochet बनाना है। One two three four five. Five single crochet होने के बाद फिर से हमें इस तरह से टर्न करना है। अब इस साइड आ गए। अब फिर से चेन वन सब सेम रिपीट करना है और हमें हमें ये यहाँ से देखना है, ये जो फर्स्ट स्टिच है हमारा फर्स्ट सिंगल Crochet, तो फर्स्ट सिंगल Crochet में चेन वन बनाने के बाद हमें फाइव सिंगल Crochet बनाना है। तो इसी तरह रिपीट करते रहेंगे और जितनी हमें डिज़ायर्ड लेंथ चाहिए उतनी लेंथ तक हम ये बारीक lace को बनाएंगे। Two three four five. Five होने के साथ ही इस तरह से टर्न करना है, ये ऐसे क्लॉकवाइज ये पार्ट पे आ गए। अब चेन वन और ये हमारा फर्स्ट स्टिच है सिंगल Crochet का प्रीवियस रो का, तो इसमें जाकर हमें फाइव सिंगल Crochet बनाएंगे। तो इसी तरह से बनाते जाए जब तक हमें डिज़ायर्ड लेंथ मिल जाती है। ये देख सकते हैं कि कितनी beautiful दिखाई दे रही है ये lace. तो इसे बनाएं और ज़रूर ट्राई करें ये डिज़ाइन को।